जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि उत्तराखंड के अंदर स्टेट यूनिवर्सिटी Sridev Suman ने अपना new education policy programme start कर दिया है। इसी प्रोग्राम के अंदर बच्चों यूनिवर्सिटी ने BSc 1st Semester में कुछ वोकेशनल या फिर स्किल डेवलपमेंट पेपर या प्रोग्राम स्टार्ट किए हैं। हम लोग उसी की बात करने वाले हैं। टीचर भी हैरान है और स्टूडेंट भी परेशान है। फिलहाल थोड़ी स्थिति साफ हुई है और जाके क्लियर हुआ है कि BSc 1st Semester में दो स्किल पेपर चलाए जा रहे हैं। उन दोनों स्किल पेपर में से हम लोग जान लेते हैं कौन क्या है। दोनों में से कोई सा एक पेपर आप ले सकते हैं। 100 नंबर का ये पेपर होगा जिसमें पास होना जरूरी है। तो बात करते हैं फर्स्ट पेपर की। पहले पेपर का नाम है cosmetic and perfume chemistry. Clear है आपको बच्चों? ये पेपर जो होगा ये 100 मार्क्स का होगा। इस पेपर के अंदर 25 प्लस 75 का डिस्ट्रीब्यूशन होगा। 25 नंबर आपके इंटरनल एग्जाम से दिए जाएंगे जो कि कॉलेज कराता है, और 75 मार्क्स आपके एक्सटर्नल एग्जाम से होंगे जो यूनिवर्सिटी कराता है। क्लियर है आपको? इनमें से आपको जो पास होना ज़रूरी है वो 33 मार्क्स पे आप पास हो जाते हैं। इतने नंबर लाने आपको ज़रूरी हैं। पहले पेपर के अंदर 4 यूनिट हैं, 4 चैप्टर हैं। पहले चैप्टर के अंदर कॉस्मेटिक की इंट्रोडक्शन, हिस्ट्री, क्लासिफिकेशन के बारे में वगैरह के बारे में बताया जाएगा। दूसरे चैप्टर के अंदर कॉस्मेटिक के अंदर जो आपके सिंथेटिक कंपोनेंट होते हैं, चाहे एडिटिव है, ऑयल कंपोनेंट्स है, वैक्सीज है, सिलिकॉन ऑयल्स है, क्रीम बेस वगैरह के बारे में बताया जाएगा। और तीसरे चैप्टर में कॉस्मेटिक में यूज़ होने वाले नेचुरल प्रोडक्ट्स के बारे में बताया जाएगा, जैसे कि आपका लौंग का तेल, आपका चंदन का तेल, यूकेलिप्टस तेल, गुलाब तेल, जैस्मीन तेल वगैरह वगैरह। और चौथा जो है यहाँ पे फिजियोलॉजिकल बेनिफिट्स के बारे में बताया जाएगा कि भाई खुशबू से मूड पे क्या फ़र्क पड़ता है और कौन-कौन से एरोमेटिक सब्सटेंस है। क्लियर हुआ, एनिमल सब्सटेंस है या फिर आर्टिफिशियल ओरिजिन वाले सब्सटेंस है, उन सब का आपके जो ह्यूमन हेल्थ है उस पर क्या असर होता है ये बताया जाएगा चौथी यूनिट के अंदर। क्या ये क्लियर है? कुछ बच्चे पढ़ने वाले होते हैं, वो कहते हैं नहीं सर मैं तो बुक से पढ़ूंगा, नोट्स से नहीं पढ़ूंगा, मैं अपने नोट्स खुद बनाऊंगा। अच्छी बात है, पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया। तो यहाँ पे जो यूनिवर्सिटी है आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे स्टिल किया हुआ है, पोज किया हुआ है। ये बहुत सारी बुक्स दी हुई हैं, नेशनल ही नहीं इंटरनेशनल लेवल की बुक दी है, रेफरेंस बुक दी है। काफ़ी अच्छी किताबें, कुछ मैंने ही पढ़ी हैं, बाकी आप पढ़िए, आपको अच्छा लगेगा।
अब बात करते हैं पेपर सेकंड की। सर जो दूसरा पेपर स्किल का बनता है वो बनता है बेसिक एनालिटिकल केमिस्ट्री। अगर आप ये पढ़ते हैं तो इस पेपर को ध्यान से देखिए। इस पेपर के अंदर 100 मार्क्स का ये पेपर होगा, 25 इंटरनल मार्क्स होंगे, 75 आपके एक्सटर्नल मार्क्स होंगे। पास होने के लिए 33 मार्क्स या 33 नंबर आपको चाहिए। ध्यान रखिएगा इस पेपर के अंदर आपको 5 चैप्टर या 5 यूनिट मिलेंगे। पहला होगा कंसेप्ट ऑफ सैम्पलिंग, दूसरा होगा एनालिसिस ऑफ सॉइल, तीसरा होगा एनालिसिस ऑफ वाटर, चौथा होगा analysis of food products and analysis of cosmetics, और पांचवा होगा सर आपका क्रोमेटोग्राफी। क्रोमेटोग्राफी आप जानते हैं ये सब दुनिया भर के अंदर सबसे ज़्यादा सेंसिटिव और हाईली एडवांस टेक्निक है किसी भी कंपोनेंट की, किसी भी सैंपल की टेस्टिंग के लिए। एनालिसिस ऑफ केमिस्ट्री के अंदर, एनालिटिकल केमिस्ट्री के अंदर टेस्टिंग पढ़ाई जाती है। आप ये ध्यान रखिए, किसी भी चीज़ की टेस्टिंग है, सीमेंट की है, पानी की है, रेत की है, दवाई की है, खून की है, खाने की है, अरे सर कुछ भी ले आइए, किसी भी चीज़ का एनालिसिस करना है तो वो टेस्टिंग करनी है तो कहलाता है एनालिटिकल केमिस्ट्री। पहले यूनिट के अंदर आपको सैंपल या जो भी आपको टेस्ट करना है उसका सैंपल लेना, उसका नमूना लेना सिखाया जाएगा। दूसरे चैप्टर के अंदर आपको सॉइल एनालिसिस यानी कि मिट्टी की टेस्टिंग के बारे में बताया जाएगा। तीसरे चैप्टर में आपको वाटर क्वालिटी के बारे में यानी कि वाटर टेस्टिंग के बारे में समझाया जाएगा। और चौथी यूनिट के अंदर आपको फूड, फूड और कॉस्मेटिक की टेस्टिंग के बारे में बताया जाएगा। क्लियर हुआ। और क्रोमेटोग्राफी तो आप जानते ही हैं, पेपर क्रोमेटोग्राफी और थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी का यहाँ पे आपको यूज़ करना सिखाया जाएगा। कुछ कंपाउंड की टेस्टिंग, उनकी प्योरिटी वगैरह भी, उनके कंपोनेंट के बारे में भी इस टेक्निक से आपको प्रैक्टिकल या थियोरेटिकल नॉलेज जो भी आपके टीचर पे डिपेंड करता है, जो भी आपकी लैब में फैसिलिटी है, वैसा आपको कराया जाएगा। क्लियर हुआ। तो बच्चों ये यहाँ पे इसके अलावा ये इसकी रेफरेंस बुक हैं जो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। कुछ नेशनल इंटरनेशनल बुक यहाँ पे दी हुई है, आपको पढ़ के अच्छा लगेगा। क्लियर है।